Hello friends, welcome to SSC crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज जो है आपका होने वाला है किस चीज़ का टेस्ट? इंग्लिश का। ठीक है, इंग्लिश का मैराथन टेस्ट आपका होगा, क्योंकि देखिए जीके का बहुत टेस्ट हो गया है, रीजनिंग का टेस्ट हो गया है, और मैंने आपको एक चीज़ पहले भी बताया था कि इंग्लिश का ग्रामर का टेस्ट जो है मुझे आपसे लेना है। एग्जाम में देखिए CHSL के इंग्लिश के इंग्लिश में जो पेपर होता है उसमें आपका वोकैब, बात करें ग्रामर का और कॉम्प्रिहेंशन का, तो ग्रामर से जो है आपका दो क्वेश्चन कॉमन एरर रहेगा ही, दो क्वेश्चन सेंटेंस इंप्रूवमेंट, एक क्वेश्चन एक्टिव पैसिव और एक क्वेश्चन नरेशन से रहेगा। तो इतना क्वेश्चन रहता है आपका ग्रामर से, इसमें प्लस वन प्लस टू आप कर सकते हैं। तो इसके लिए जो है इसका टेस्ट आपका लेना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए टोटल इसमें हंड्रेड क्वेश्चन दिए हुए हैं इंग्लिश के, और देखिए जिस टाइप का क्वेश्चन आता है इंग्लिश का CHSL के एग्जाम में, सेम उसी टाइप का जो है प्रीवियस ईयर पैटर्न पे आपका क्वेश्चन है यहाँ पर। तो देखिए सेम टू सेम ऐसा ही क्वेश्चन एग्जाम में रहने वाला है। तो अगर आप यहाँ हंड्रेड क्वेश्चंस में से आपको जितना भी स्कोर आएगा तो फिर आप समझिए कि आपका प्रिपरेशन अभी उसी लेवल का है। ओके, तो एकदम ध्यान से इन सारे सेट्स को बनाना है, टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस को, और उसके बाद जो है आपको एनालिसिस करना है कि कहाँ पे किस सेक्शन में आपको प्रॉब्लम हो रहा है। साथ में हम लोग इस वीडियो में एक्सप्लेनेशन भी देखेंगे कुछ कुछ क्वेश्चन का, और ट्रिक भी देखेंगे कि कैसे हम लोग एक्टिव पैसिव और नरेशन का क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। ओके गाइस, तो चलिए रेडी हो गए आप लोग? तो रेडी हैं तो एक बार कहिए कि यस, यहाँ पर स्टार्ट करते हैं, तो उसके बाद आज का सेशन स्टार्ट होगा। ओके चलिए फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आने जा रहा है। ओके, फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ स्क्रीन पर आएगा आपके सामने। यस, तो अब आपको क्वेश्चन और आंसर देना है अच्छे तरीके से। यस, यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, और एक काम करते हैं स्टॉप वॉच लगा देते हैं एक क्वेश्चन के लिए, ताकि आपको एग्जाम वाला थोड़ा फीलिंग आएगा। चलिए, तो यहाँ फर्स्ट का आंसर क्या आ रहा है? सबका थ्री आ रहा है, वेरी गुड। तो यहाँ पर फर्स्ट का आंसर सबका करेक्ट है, थ्री होगा। The kid often play truant didn't they, तो यहाँ पर क्या है, don't they यहाँ पर एकदम सही है। ठीक है, इसके जगह पे क्या होगा, don't they. Next question यहाँ पर है क्वेश्चन नंबर टू, और एक क्वेश्चन के लिए आपको मिलने वाला है सिर्फ दस सेकेंड, तो एग्जाम वाले एटमॉस्फेयर में एकदम आ जाना है।
चलिए यहाँ पर सबका आंसर आ जाना चाहिए। क्या होगा करेक्ट आंसर? विल की जगह पे क्या होगा? कुड का इस्तेमाल किया जाएगा। वन यहाँ पर एकदम करेक्ट है। Next question, question number third, third का आंसर क्या होगा? राइट आंसर यहाँ पर क्या होने वाला है? बाउट यहाँ पर होगा करेक्ट। समझ गए? Option number two is the right answer. Next question, question number four. हर एक क्वेश्चन के लिए दस सेकंड मिलेगा, रेडी हो जाना है। चलिए दस सेकंड हो गया है फिनिश। यहाँ पर क्या है? नो इंप्रूवमेंट, जो ये स्टेटमेंट है एकदम करेक्ट है, नो इंप्रूवमेंट है। Next question, question number five, time up. यहाँ पे बहुत सिंपल है, यहाँ पर क्या होने वाला है? नो सूनर के साथ वैसे भी आप जानते हैं कि देन लगता है, तो देन होगा यहाँ पर right. Next question number six, चलिए राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? द मोस्ट सीरियस जो है आपका यहाँ पर होने वाला है, ठीक है। Next question, question number seven, English है यहाँ पर तो सिर्फ आपको क्वेश्चन और आंसर है, तो एकदम टेस्ट की तरह एकदम तेजी में बनाना है, सेट को फिनिश करना है। कितना स्कोर आया है सब लास्ट में कमेंट करेगा, ओके। कल फिर आपका रीजनिंग का टेस्ट करेंगे पूरा dangal, ठीक है। रीजनिंग का कल टेस्ट होगा रात के नौ बजे दस बजे से, ठीक है। चलिए दस सेकंड यहाँ पर हो गया है। यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? लर्निंग यहाँ पर होगा करेक्ट, ठीक है, लर्निंग इंटेंड ऑन, ठीक है, लर्निंग यहाँ पर होगा। Next question, question number eight, तो यहाँ पर सबका देख रहे हैं आंसर भी सबका करेक्ट आ रहा है, वेरी गुड। एट का बहुत लोगों का सही है। चलिए टाइम हो गया यहाँ पर finish. A callous bureaucracy produces, okay produces यहाँ पर होगा राइट आंसर, ठीक है, produces. Next question, question number nine, और यहाँ पर आंसर आ रहा है सबका, वेरी गुड। चलिए, both of them did not go, ये तो होने वाला है नहीं, क्या होगा यहाँ पर? नाइदर ऑफ देम वेंट, ये होगा right answer option number 1। Next question, question number 10, 10 second के लिए क्वेश्चन है। अच्छा, 10 सेकेंड सफिशिएंट टाइम है या और बढ़ा दें? पहले तो ये कमेंट कीजिए कि 10 इस क्वेश्चन को बनाने के बाद कि 10 सेकेंड सफिशिएंट टाइम है या 15 सेकेंड करें उसको, आराम से क्वेश्चन हो जा रहा है। चलिए, यहाँ पर राइट आंसर क्या होने वाला है? विच की जगह क्या आएगा? हु का इस्तेमाल किया जाएगा, ठीक है। हु जो है रिलेटिव प्रोनाउन की तरह यहाँ पर यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11। अब यहाँ पर बहुत सारा क्वेश्चन आएगा आपका इस टाइप का। चलिए 15 सेकेंड्स इन सब टाइप के क्वेश्चन के लिए। राइट आंसर क्या होने वाला है यहाँ पर? ऑप्शन नंबर 2 होगा, ठीक है। The teacher warn her that he could no longer tolerate her coming late, can का यहाँ पर इस्तेमाल किया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12। चलिए यहाँ पर लवप्रीत, स्मार्ट, शीतल, अनुज, आयुष, सबका सही है, वेरी गुड। चलिए 15 सेकेंड हो गया है, यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर 1 होगा, ठीक है। I requested my girlfriend to select one of those rings यहाँ पर होने वाला है। ओके, प्लीज के लिए रिक्वेस्टेड होता है यहाँ पर, ऐसा आप जानते हैं ये रूल है कि प्लीज के साथ रिक्वेस्टेड यहाँ पर लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13। चलिए यहाँ पे क्या होने वाला है, ये बहुत सिंपल है। यहाँ पर आप देख लेना था कि नाव यहाँ पर दिया हुआ है, देखिए इसको कैसे तेजी से बनाते हैं हम लोग। नाव जब दिया हुआ है तो हम क्या देखते हैं, नाव किस में चेंज होता है, देन में। देन यहाँ पर है आपका और यहाँ पे हैज है, तो हैज हैड में जाएगा, तो हैड यहाँ पर है। ओके, तो राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर, ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 14 अब आपके सामने है।
चलिए यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा, फिर यहाँ पर दिया हुआ है प्लीज, प्लीज के लिए हम लोग रिक्वेस्टेड लगाते हैं, ठीक है। तो she requested Reena to help her with cooking, ये होगा यहाँ पर right answer, option number 3। Next है क्वेश्चन नंबर 15। यही लेवल का क्वेश्चन आपके एग्जाम में रहने वाला है। अगर यहाँ पर जिन भी स्टूडेंट्स को ऐसा लगता है कि उनका इंग्लिश कमज़ोर है, अगर आप ये सब क्वेश्चन बना पा रहे हैं तो डेफिनेटली आप एग्जाम में भी बना के आएंगे, क्योंकि इसके ऊपर का क्वेश्चन नहीं रहेगा, इसके ऊपर के लेवल का। ओके, ये एकदम एक्सट्रीम लेवल का है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है यहाँ पर, what a stupid fellow you are, coach remarked. Right answer क्या होगा, coach exclaim that he was a very stupid fellow यहाँ पर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16। चलिए यहाँ पे राइट आंसर क्या होने वाला है, यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 1, ठीक है, ऑप्शन नंबर 1 यहाँ पर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17। चलिए 17 का क्या होगा, यहाँ पे दिया हुआ है क्या आपका डोंट लगा हुआ है, डोंट के लिए हम क्या लगाते हैं, not to, ठीक है, not to, तो not to तो आपका सब में लगा हुआ है। ओके, यहाँ पर ये don't talk है तो वार्न कर रहे हैं, तो ये एनईडी लगेगा, ये दोनों एलिमिनेट हो जाएगा। अब इन दोनों में मिला लेंगे, ठीक है, my father warn not to, answer क्या होगा, ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 18। चलिए टाइम अप, यहाँ राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 3 कि my son told me that he would not audit, will जो है वुड में चला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 अब आ चुका है आपके सामने ये। अब इसके लिए आपको भी 15 सेकेंड तो काफ़ी है।
SSC का इंग्लिश है, वैसे भी आपको स्पीड में आपको बनाना है, तो मैं चाह रहा हूं कि आप यहां पर जब मेरे साथ आप जुड़े तो आप स्पीड में टेस्ट दें, ठीक है। कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व हो, यही मेरा मेन मोटिव है, ताकि स्पीड जो है बना रहे। और अभी लास्ट टाइम है ना, तो टाइम कम वेस्ट हो लोगों का। चलिए यहाँ राइट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर होगा करेक्ट, आर एस पी क्यू, ये है right answer. Next question, question number twenty. चलिए यहाँ पर राइट आंसर क्या होने वाला है आपका, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। With the supply and leading to general lack of quality tea, यहाँ से सेंटेंस का स्टेटमेंट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है यहाँ पर, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। चलिए यहाँ पे अब आपको बताना है इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड, ठीक है। चलिए यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा, यहाँ पर जो है किसका स्पेलिंग गलत है, बुलेटिन का, ठीक है। B U double L E N T I N, ये होता है इसका करेक्ट स्पेलिंग। नेक्स्ट है ट्वेंटी टू। चलिए यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा, यहाँ पर हैंडशेप जो है ये गलत है, इसका करेक्ट स्पेलिंग होता है H A N D K E R C H I E F, ठीक है, यहाँ पर ई I F है। Next question, question number twenty three. सब लोग नोट कर रहा है या नहीं कर रहा है कि किसका कितना सही हो रहा है। चलिए टाइम अप। यहाँ पर किसका स्पेलिंग गलत है, यहाँ पर प्रोप्राइटरी जो है इसका स्पेलिंग गलत है, P R O P R I E T A R Y, ये होता है इसका करेक्ट स्पेलिंग। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। इस मैराथन में ग्रामर पे ज़्यादा फोकस किया गया है ताकि आपका ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पे कमांड हो जाए। चलिए यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर वन होने वाला है। आर लगा हुआ है तो यहाँ पर जब जाएगा पैसिव में तो क्या होगा, बिंग तो लगेगा ही लगेगा, ठीक है, तो ये आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव।
चलिए सबका सही आ रहा है यहाँ पर, वेरी गुड। दूती, किरण, संगीता, मिर्ची, सोनम, रिशु, धुरीन, अक्षय, सोनाली, सबका आ रहा है आंसर एकदम करेक्ट में, वेरी गुड। टाइम अप हो गया है। क्वेश्चन नंबर 25 का क्या होगा यहाँ पर करेक्ट आंसर? ऑप्शन नंबर 1 होगा, ठीक है। No one can change fate, तो fate can not be changed जो है ये है right answer. Okay, question number 26, exam से पहले का प्रैक्टिस यहाँ पर हो रहा है, तो जो भी सीरियस एस्पिरेंट्स है वो एकदम अच्छे तरीके से टेस्ट यहाँ पर दे बैठकर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर 26 का करेक्ट आंसर क्या होगा? यहाँ टाइम अप हो गया है क्योंकि ये सब ट्रिकी टाइप का क्वेश्चन है, हमको बस देखना था कि हैव लगा है, हैव है तो बीन तो लगेगा ही लगेगा। राइट आंसर क्या है? Option number 3। Next question, question number 28, ठीक है। एग्जाम से पहले का प्रैक्टिस है, स्पीड में बनाना है, क्वेश्चन पे टूट पड़ना है, बस इतना ही मैं चाहता हूं। कल रीजनिंग का टेस्ट होगा। चलिए यहाँ पे आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर 1 होगा, ठीक है, you will not be, ठीक है, ऑप्शन नंबर 1। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर 28। चलिए 28 का answer 10 second. What makes you happy. देखिए जब सेंटेंस में इस टाइप का स्ट्रक्चर हो, बाई तो लगेगा ही लगेगा, ठीक है, तो by what are you made happy जो है ये होगा यहाँ पर right answer. Next question, question number 29। चलिए ये अब आपके सामने वन वर्ड का क्वेश्चन है, ठीक है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 29। चलिए चलिए यहाँ पे हो गया है आपका टाइम अप। राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? कॉन्ट्यूशन यहाँ पर एकदम करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 30। चलिए यहाँ पे क्या होगा करेक्ट आंसर? प्रेल्यूड यहाँ पर एकदम राइट आंसर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 31, कंपटीशन बहुत टफ है आप लोगों के बीच में, क्योंकि यहाँ पर सबका आंसर करेक्ट आ रहा है, मतलब आपके सारे कॉम्पिटिटर का आंसर करेक्ट आ रहा है, समझ में आ रहा है? कंपटीशन बहुत टफ है, सब अपना बेस्ट देने की कोशिश में यहाँ पर जुटा है। चलिए टाइम अप हो गया है। इम्प्लीकेशन यहाँ पर राइट आंसर है, ठीक है। Implication, the conclusion that can be drawn from something although it is not explicitly stated, implication. Next question number 32।
An outline representing or bounding the shape or forms of something. चलिए टाइम अप हो गया यहाँ पर। यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? कॉन्टूर यहाँ पर राइट आंसर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 33, चलिए टाइम अप हो गया है यहाँ पर। यहाँ क्या कह रहा है कि situation in the city worsened dash due to their violence, तो on the spur of the moment यहाँ पर होगा करेक्ट आंसर। इसका मतलब सडनली या स्पॉन्टेनियसली जो है ये होता है। नेक्स्ट है question number 34, my father presented me a car on my birthday. यहाँ पर क्या होगा करेक्ट इसका पैसिव? चलिए फास्ट में बनाना है, 12 सेकेंड काफी है इन सब टाइप के लिए। राइट आंसर क्या होगा? Option number 2, I was presented a car my on my birthday by my father, ये होगा राइट आंसर इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question number 35, let him welcome the guest. चलिए 35 काफी क्लोज है, इसका देखते हैं कितने लोगों का सही आ रहा है, ठीक है। 35 का let him welcome the guest होगा क्या? Let the guest be welcomed by him होगा यहाँ पर करेक्ट आंसर, ठीक है। बी यहाँ पर ऐड हो जाएगा जो कि सिर्फ 1 में है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 36, चलिए यहाँ पे राइट आंसर क्या होने वाला है? क्वेश्चन नंबर 36 का ऑप्शन नंबर 4 होगा, ठीक है, क्योंकि will be किसमें कन्वर्ट होगा? वुड बी में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। सेड है तो टोल्ड में कन्वर्ट होगा, बाकी डैट लग जाएगा। ऑप्शन नंबर 4 एकदम करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 37 में चलते हैं हम लोग। फिल इन द ब्लैंक्स का क्वेश्चन है 37, Mahatma Gandhi dash of non cooperation movement.
चलिए ये आपका इडियम्स देखिए इसी टाइप से अगर आपका इंग्लिश का क्वेश्चन घुमाया तो कुछ इसी टाइप से घुमाएगा कि फिल इन द ब्लैंक्स में इडियम्स आपसे पूछ देगा। तो ये वाले केस में थोड़ा टफ हो जाता है इडियम्स को बनाने के लिए, वैसे ठीक है। जैसे यहाँ है Mahatma Gandhi dash of non cooperation movement, तो यहाँ क्या होगा, ब्लेज द ट्रेल होगा। मतलब क्या होता है, टू डू, कोई काम को शुरुआत करना, ठीक है, to be the first to do something. Next question क्या है, क्वेश्चन नंबर 38, द पुलिस वेयर अनेबल टू इलेक्ट इंफॉर्मेशन फ्रॉम द सस्पेक्ट। चलिए अब इसका आंसर क्या होगा, यहां पर ग्रामेटिकल एरर है, ग्रामर का क्वेश्चन अब आ गया है आपसे। चलिए यहाँ पे क्या होगा करेक्ट आंसर, यहाँ पे ऑप्शन नंबर 2 यहाँ पर होगा राइट आंसर, ठीक है। The police were unable to elicit, okay, यह जो अनेबल टू इलेक्ट है इसके जगह कौन सा होने वाला है, E L I C I T. Next question क्या है, क्वेश्चन नंबर 39, ये भी ग्रामर का ही क्वेश्चन है, ठीक है। मैंने आपको पहले ही बोला है कि इस सेट में ग्रामर पे ज़्यादा फोकस किया गया है ताकि आप लोगों को एक अंदर से कॉन्फिडेंस आए जब आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करें। एकदम नया टाइप का क्वेश्चन है ये, इससे पहले मैंने ये सब क्वेश्चन नहीं करवाया आपको, तो एकदम नया टाइप का है, करेक्ट होता होगा तो एक अंदर से किक मिलता होगा आपको। जैसे यहाँ पे देखिए, to officially register as a member of an institution, अब ये क्या है, अब इसमें क्या होगा राइट आंसर, इनरोल यहां पर होगा करेक्ट, ठीक है, इनरोल। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर 40, इसके लिए तो 10 सेकेंड, क्योंकि ये वाला रूल तो सब पढ़ा हुआ है कि इफ आई वॉज, ठीक है, आपको हमेशा मालूम है कि इफ लग जाए, इफ आई हो, वेयर यहाँ पे लगेगा, ठीक है, वॉज नहीं, इफ आई वेयर, तो ये 1 में ही रॉन्ग है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर 41, चलिए टाइम अप। यहाँ पे क्या होगा, हैव बीन वैक्सीनेटेड यहाँ पर होगा, यहाँ पर यही गलती है, ठीक है, ग्रामर का क्वेश्चन है, हैज बीन होगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42, 42 में देखते हैं कितना लोग गलत करके आता है, ठीक है। अगर ये क्वेश्चन अगर आपके एग्जाम में आ गया, चलिए इसका कमेंट पढ़ेंगे, वेट करेंगे आपका कि करेक्ट आंसर क्या होगा 42 का। चलिए 42 का आंसर है ऑप्शन नंबर 3। देखिए इसमें कोई चेंजेस नहीं होगा, ठीक है, चेंजेस होगा वो पास्ट वाला चेंजेस नहीं होगा, बी टू we three नहीं लगेगा। यहाँ देखिए सेज है तो यहाँ पर किसी प्रकार का आप चेंज नहीं होगा, ठीक है, प्रेजेंट में है तो जैसे, ठीक है, तो यहाँ क्या है, he says that he is planning to grow a grand party on his birthday, ठीक है, कोई वाज वेयर नहीं। चलिए 42 का सी, आदित्य अग्रवाल, प्रियंका मजुमदार, गीता, तीर्थराज, लेकिन इसी बीच एक अक्षय ने गलत कर दिया है, बाकी अक्षय अभिषेक ने गलत किया है, बाकी तो सबका सही है, ठीक है। Aditya Pandey very good, smart, Vishu, Anusha, Dhureen, Deepak, Lovepreet, सबका सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 43। चलिए अब सिर्फ क्वेश्चन और आंसर होगा और तेजी में होगा, अब कोई कुछ नहीं बोलेगा, ठीक है, सिर्फ आंसर होगा। टाइम अप, 10 सेकेंड। आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर 2 होगा, ठीक है, बाई लगेगा, लगेगा बाई हुम होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 44, 10 सेकेंड के लिए। चलिए यहाँ पे क्या होने वाला है, क्वेश्चन नंबर 44 में he said to us, okay, right answer क्या होगा? Option number 2, he asked us, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, 45। अब आपके सामने क्वेश्चन आ गया है सेंटेंस रीअरेंजमेंट का, 15 सेकंड के लिए सेंटेंस रीअरेंजमेंट 15 सेकंड, एग्जाम में भी उतना ही सेकंड देना है आपको। चलिए, अरे हाँ, टाइम फिनिश। यहाँ क्या होगा? ऑप्शन नंबर 1 होगा, ठीक है। सेंटेंस का शुरुआत कहाँ से है? यहाँ से है, डी ए सी बी यहाँ पर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 46। चलिए ये भी टाइम हो गया फिनिश। यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर 4 होगा, ठीक है, B A C D. Sentence का शुरुआत यहाँ से होने वाला है एन एयरक्राफ्ट से, ठीक है। अपना अपना आंसर मिलाते रहना है सबको, किसका क्या गलत है किसका क्या सही है, सब चेक होता रहना चाहिए। चलिए 47 आ चुका है।
चलिए टाइम अप हो गया यहाँ पर। यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा 47 का? ऑप्शन नंबर 3 हो जाएगा, ठीक है। One can not expect children to do this Herculean task, children can not be expected is the right answer. Next question 48, grammar का क्वेश्चन है, कॉमन एरर का क्वेश्चन है, ठीक है। 10 सेकंड में इसका जवाब देना है। कल हम लोग इसी तरीके से रीजनिंग का टेस्ट देंगे, ठीक है। रीजनिंग का भी कल बहुत सारा क्वेश्चंस लेकर आएंगे और उसके बाद आपका एक बार रीजनिंग का भी प्रैक्टिस कर देंगे तो फिर आपका कॉन्फिडेंस बहुत ऊपर तक चला जाएगा, ठीक है। तो सब लोग 10 बजे से 9 बजे से रीजनिंग का टेस्ट 9 बजे से होगा कल, ठीक है, ये मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर 48 का राइट आंसर क्या होगा? यहाँ पर ऑप्शन नंबर 1 होगा, ठीक है। मेनी अ मैन, यहाँ जो हैव लगा दिया है यहाँ पर नहीं होगा, ठीक है, हैज हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 49, एक दिन मैथ का भी रख लेंगे अगर आप लोगों का परफॉर्मेंस अच्छा रहा, देखेंगे कि हाँ सब बच्चा लोग आ रहा है तो मैथ्स भी रख लेंगे, एक दिन फिर जीके रख लेंगे। इस तरीके से सारा सब्जेक्ट का रिवीजन हो जाएगा एक बार। जैसे आज इंग्लिश हुआ, कल रीजनिंग का रख लेंगे तो पूरा रीजनिंग का रिवीजन हो जाएगा एक बार में। फिर क्या है उसके बाद फिर एक दिन फिर एक दिन इंग्लिश का रख लेंगे, ठीक है, फिर उसके बाद मैथ का, फिर जीके का, इस तरीके से। तो फिर क्या है ना कि सब कुछ अच्छे से एक बार रिवीजन हो जाएगा हर चैप्टर से। जैसे कि मैथ का टेस्ट लेंगे, ठीक है, तो मैथ का जब टेस्ट लेंगे या ऐसे कल ही ले रहे हैं रीजनिंग का टेस्ट, तो रीजनिंग में क्या करेंगे कि आपको भी मालूम है कि रीजनिंग से 10 से 12 टॉपिक से क्वेश्चन आता है, तो इस 10 से 12 टॉपिक का क्वेश्चन का बहुत सारा क्वेश्चन ले लेंगे एक ही बार में, ठीक है। 100, 120, 130 क्वेश्चन के आसपास रहेगा, सब अच्छा अच्छा क्वेश्चन रहेगा सेम टाइप का। अब क्या है कि जब आप इस 130 क्वेश्चन को 2 घंटा में बैठकर जितना देर भी टेस्ट चले उतना देर में जब बना लेंगे तो कॉन्फिडेंस लेवल बहुत ऊपर चला जाएगा ना सबका, है या नहीं। उसके बाद उसी तरीके से इंग्लिश का भी फिर हो जाएगा, जीके का हो जाएगा। तो यही सब सोचे हैं कि अभी रात में यही सब सेशन करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बट हाँ यही है कि प्रेजेंट आप रहेंगे तो और मजा आएगा। हाँ, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर 3 है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 50। चलिए यहाँ पे राइट आंसर क्या होने वाला है, प्ले सेकेंड फिडल टू, यहाँ पर होगा राइट आंसर, ठीक है, जिसका मतलब होता है to play a subordinate part. Next question है 51।
चलिए तो यहाँ पे अब राइट आंसर क्या होने वाला है, एक मिनट वेट। चलिए ठीक है, 51 का आंसर सबका आ गया है यहाँ पर। राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा, ठीक है। इफ आई वुड हैव जो यहाँ पर दिया हुआ है इसमें, ठीक है, यहीं पर ग्रामेटिकल एरर है आपका। इफ आई हैड अप्लाइड जो है ये होगा यहाँ पर करेक्ट यूसेज। नेक्स्ट 52, चलिए ये इसका आंसर क्या होगा, यहाँ पर राइट आंसर होगा option number 3, bolt from the blue, ठीक है, जिसका मतलब होता है अ सडन या अनएक्सपेक्टेड इवेंट, यहाँ पर ये होगा right answer. Next question 53, based on random choice और पर्सनल, ठीक है, चलिए यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा, आर्बिट्री, ठीक है। नेक्स्ट 54, 54 का आंसर किसका किसका करेक्ट आया है यहाँ पर, ठीक है, नज का यहाँ पर किसका किसका करेक्ट आंसर आया है, यहाँ पर जॉल्ट जो है ये होगा सही आंसर, ठीक है, एंटोनिम्स है, जॉल्ट यहाँ पर होगा, ठीक है। जॉल्ट का मतलब होता है पुश और शेक, बहुत जोर से होता है, ठीक है, रफली मतलब रफ टाइप से जब आप कोई चीज काम कर रहे हो। और नज का मतलब हो गया पुश जेंटली, मतलब आराम से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 55, Have having a bad smell क्या होगा? रीक यहां पर होगा correct answer. Next, a space or room inside or partly inside the roof of a building. Right answer क्या होगा यहां पर? एटिक यहां पर होगा राइट आंसर। ठीक है, कहीं नहीं, एकदम नया नया क्वेश्चन है। 57, यहां पर राइट आंसर क्या होगा? A person who repairs string instruments, luthier यहां पर करेक्ट आंसर है। मतलब जो गिटार, वायलिन, ये सबको रिपेयर करता है ना, उसी को बोलते हैं। नेक्स्ट, यहां पर राइट आंसर क्या होगा? स्क्रूफी यहां पर है करेक्ट आंसर। ठीक है, स्क्रूफी। नेक्स्ट क्या है? 59।
हम्म, यहां पर राइट आंसर क्या है? I want my thoughts to be shared with the whole world. One यहां पर होगा राइट आंसर, ठीक है। बहुत सारे लोगों का मैं आंसर देख रहा था, गलत आया है, जबकि होगा क्या? वन। नेक्स्ट सिक्सटी। चलिए यहां पर क्या मिस्टेक है, ये जो डैमेजेस यहाँ पे एस लगा दिया है, इसके जगह क्या होगा, यहीं पर डैमेज होगा सिर्फ, तो ऑप्शन नंबर टू यहां पर करेक्ट है। नेक्स्ट एकोलाइट, इसका क्या होगा करेक्ट सिनोनिम्स? अब थोड़ा तेजी में बनाइए तो। चलिए राइट आंसर क्या होगा, फॉलोअर यहां पर होगा करेक्ट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट सिनोनिम्स है यहां पर क्या, प्रीपैटिक, इसका बताइए। चलिए पेरीपैटेटिक का यहां पर क्या हो जाएगा, इटिनेरेंट यहां पर होगा, दोनों का मतलब वही होता है, travelling from place to place. Appellation का करेक्ट सिनोनिम्स क्या होगा? एपिलेशन का मतलब क्या होता है, अ नेम और टाइटल, ठीक है, टाइटल यहां पर होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कॉजिंग ग्रेट डैमेज और सफरिंग। अब यहां पर क्या होने वाला है करेक्ट, कॉजिंग ग्रेट डैमेज और सफरिंग, राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा, ठीक है, कैटास्ट्रॉफिक यहां पर करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, sixty five, a strong feeling of dislike towards someone और समथिंग। ये सब, ये सब तो कराया गया क्वेश्चन है, ठीक है, तो इसका आंसर सही ही आना चाहिए। चलिए राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन का एंटीपैथी यहाँ पर करेक्ट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स। चलिए ये आपका कॉमन एरर का क्वेश्चन है।
She is a great cook, has her own blog on YouTube and was followed by 1 lakh viewers. Right answer क्या होगा? यहां पर कहां गलती है? इज यहां पर होगा, ठीक है, वॉच की जगह जो यहां देख रहे हैं, ठीक है, इज होगा यहां पर। And is followed by 1 lakh viewers. Next question number 67। चलिए 67 का आंसर क्या होगा? राइट होगा, आंसर होगा option number 1, my uncle exclaimed that, यहाँ ठीक है क्लेम लग जाएगा आपका। Next sixty, 68, yes, Kiran said I will reach Patna tomorrow morning. तो टुमारो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? टुमारो कन्वर्ट हो जाएगा आपका नेक्स्ट मॉर्निंग में, तो नेक्स्ट मॉर्निंग यहाँ पे आ गया। टुमारो तो पहली बात सेम टू सेम यहाँ तो आपका होगा ही नहीं, ठीक है, विल होगा ही नहीं, वुड हो जाएगा, तो 4 यहाँ करेक्ट है। नेक्स्ट है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 69, सेंटेंस रीअरेंजमेंट। तो रीअरेंजमेंट को थोड़ा जल्दी से रीअरेंजमेंट कीजिए तो क्या होगा यहाँ पर राइट आंसर? अरे वाह, ये तो तुरंत, इसका तो तुरंत आंसर आ जाएगा, क्योंकि सेंटेंस का पहचान तो तुरंत हो गया यहाँ पर कि शुरुआत यहाँ पर क्या होगा, बी से होने वाला है आपका, तो यानी राइट आंसर यहाँ पर क्या होने वाला है, और उसके बाद तुरंत जो है यहाँ पर हिज डेथ आपका आएगा, बी ए डी सी यहाँ पर राइट आंसर है। Next, to express in an unclear way. चलिए to express in an unclear way इसका बताना है, वन वर्ड का क्वेश्चन है। राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? गार्बेल्ड यहाँ पर होगा right answer. Next question fill in the blanks का क्वेश्चन है। The sky is quite overcast, we are likely to, yes likely यहाँ पर एकदम फिट बैठेगा, ठीक है, लाइकली, लाइकली यहाँ पर होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन 72, चलिए ये भी फिल इन द ब्लैंक्स का क्वेश्चन है। इंग्लिश का कंप्लीट प्रैक्टिस करना है, रिवीजन आज हो जाना चाहिए आपका अच्छे से। यहाँ क्या है, when my friend suggested going to the mall for lunch I agreed, I agreed at once यहाँ होगा राइट आंसर, ठीक है, मतलब इमीडिएटली, एट वंस जो फ्रेज है इसका मतलब होता है इमीडिएटली, तुरंत हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, क्वेश्चन नंबर 73।
चलिए यहाँ क्या है, popular monuments will be kept open till 9 P M. Active passive का क्वेश्चन है, तो कहीं ना कहीं बी देखकर तो समझ गए कि ये पैसिव है, एक्टिव यहाँ पे देखना है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, विल लगा है तो विल तो आपका एक्टिव में भी होगा, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, और यहाँ पर बी लगा दिया है तो बी तो होगा ही नहीं आपका एक्टिव में, तो 3 आपका होगा right answer. Next question 74, grammar का क्वेश्चन है कि last evening my friend tell me the funny joke that I have ever heard. अरे तो तुरंत पकड़ लेंगे आप लोग कि यहाँ टेल नहीं होगा, टोल्ड हो या यहाँ, यहाँ पर होगा, ठीक है। तो यही एरर है यहीं पर, 3 आपका सही है। Next question, something happening by chance in a happy and beneficial way. Right answer क्या होगा, ऑप्शन नंबर 2 सेरेंडिपिटी यहाँ पर करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, question number 76, lacking in variety and interest. Right answer क्या होगा, मोनोटोनस यहाँ पर करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट, ऑप्टिमिस्टिक का एंटो बताना है, ऑप्टिमिस्टिक का एंटो, वेरी गुड, सबका सही आंसर आना चाहिए इसका, बहुत सिंपल है, पैसिमिस्ट यहाँ पर करेक्ट है। Next question 78, Rita said I am not feeling well, क्या हो जाएगा यहाँ पर, I am not है तो क्या होगा, वॉज में आ जाएगा, तो Rita said that she was not feeling well. Next question, question number 79, something causing shock और डिसमे। राइट आंसर क्या होगा, अपैलिंग यहाँ पर होगा right answer. Next question, misspelled कहा गया है, चलिए यहाँ पे बताइए कौन सा मिस स्पेल्ड है। यहाँ पर इलिटरेट यहाँ पर गलत है, ठीक है, illiterate I double L I होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन 81, चलिए आज के सेशन के बाद आपको खुद रियलाइज हो जाएगा कि आपका इंग्लिश कैसा है, समझ गए। कट ऑफ मैं आपको बाद में बताऊंगा लास्ट में वीडियो के कि आज के सेट का कट ऑफ कितना जा सकता था। अगर मान के चलिए कि यही पेपर अगर आपके एग्जाम में आता और अगर आप वो एग्जाम दे रहे होते तो कितना पे आपका कट ऑफ जाता, वो मैं आपको बताने वाला हूँ लास्ट में, ताकि आपको रियलाइज हो कि आप कहाँ पे हैं। चलिए यहाँ पे क्या होगा आंसर, ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा, nobody told me Vanita was unwell, तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, ठीक है, option number 2। Next question 82, सेंटेंस इंप्रूवमेंट का क्वेश्चन है। When Veena returned to India, she had to get used driving on the left. Correct क्या है यहाँ पर? यहाँ पर ऑप्शन नंबर 2 करेक्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट 83 ग्रामर का क्वेश्चन है। चलिए यहाँ पे क्या गलत है कि the birth of a girl bring great, brings यहाँ पर होगा, ठीक है, ठीक है, ब्रिंग्स यहाँ पर हम लेंगे। नेक्स्ट है मिस स्पेल्ट। चलिए किसका स्पेलिंग यहाँ पर गलत है? वेरी गुड, परफॉर्मेंस आज भी सबका बहुत अच्छा है। मैं कंटिन्यूअसली कमेंट देख रहा हूँ आप लोगों का कि हाँ अगर सी आंसर आ रहा है तो सबका सी आता है, किसी का अगर 4 आंसर आ रहा है तो सब 4 में दे रहे हैं आंसर, किसी का 1 में है तो सब 1 में दे रहे हैं आंसर। तो ये अच्छा लगता है देखकर, ठीक है। चलिए यहाँ पर जो है कैटेस्ट्रॉफी, यहाँ पर ये गलत स्पेलिंग दिया हुआ है, ठीक है, C A T A S T R O P H E होता है, ठीक है। Next question 85, listen, you need to prioritize, you can't have your, you can't have your, सुनने से ही लग रहा है कि फिंगर इन एवरी पाई, ठीक है, कि ज्यादा डिफिकल्ट एक्टिविटीज में मत उलझो, मत हाथ डालो। नेक्स्ट क्वेश्चन 86, हाँ यहाँ पे क्या है आपका राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? यस, यहाँ पर क्या है, आई हैव मेट डाउन की जगह क्या होगा, मीट विथ होता, ठीक है, 2 यहाँ पर गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका 87 में एक्टिव पैसिव का। चलिए ये बहुत सिंपल है यहाँ पर, क्योंकि इसका आंसर तुरंत आपने निकाल लिया होगा। Castrol road should not be taken during monsoons, option number 4 सबका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर क्या है, यस एक्टिव पैसिव का ये भी क्वेश्चन है। The team manager is examining the document of all the player. तो यहाँ तो जो ऑब्जेक्ट है वो सब्जेक्ट बनने वाला है, ठीक है, तो यहाँ सब्जेक्ट जो है ये और यहाँ पर द डॉक्यूमेंट है, ठीक है। राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, the document of all the players are being examined by the team manager. 2 यहाँ करेक्ट है। 89 कंटिन्यूइंग फॉर अ लॉन्ग टाइम, राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? इंटरमिनेबल यहाँ पर करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट यहाँ पर क्या है? ग्रामर का क्वेश्चन है। चलिए यहाँ पर टू की जगह क्या होगा? एट यहाँ पर होगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है? टू अ कॉन्फ्रेंस की जगह क्या होगा? एट ए कॉन्फ्रेंस होना चाहिए था। थ्री करेक्ट है। Next 91, my daughter fell asleep while she has she has been while she been reading, जबकि होना क्या चाहिए? शी वॉज रीडिंग, ठीक है, while she was reading. Next 92, active passive का क्वेश्चन है, एक्टिव पैसिव का क्वेश्चन है। Teenager don't like being told what to do, ठीक है, राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है, being told what to do is not like by teenager यहां पर होगा right answer. Next 93, since a few minute, जिसके जगह क्या होना चाहिए? बियॉन्ड अ फ्यू मिनट, ठीक है, ये एक तरह का फ्रेज है, ठीक है, ये इसका राइट फ्रेज होगा। The metro service is so good that one doesn't have to wait beyond a few minute होगा, ठीक है। नेक्स्ट 94 है, have you any idea where is Anya. चलिए यहाँ पे क्या होगा राइट आंसर? इज यहाँ पर होगा, where Anya is. Next 95, I am really bored of this movie, when was it end. यहाँ पे ग्रामर का ये क्वेश्चन है, कहाँ पे गलती है? यहाँ पे when was में गलती है, when will होगा यहाँ पर, ठीक है। Next, I am going to the airport to receive my friend, कहाँ गलती है? कॉमन एरर का क्वेश्चन है।
चलिए यहाँ पर क्या होगा, रिसीव होना चाहिए सिर्फ, ठीक है। फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब आएगा रिसीव का, ठीक है। Next 97, you speak such good English said Mary. यहां पर राइट आंसर क्या होने वाला है 97 का? थर्ड, ठीक है। Mary exclaimed that I spoke very good English, ठीक है। देखिए आपसे फास्ट में इसलिए कर रहे हैं क्योंकि यही हैबिट रहेगा एग्जाम में, तो फिर एग्जाम नजदीक है इसीलिए फास्ट कर रहे हैं, क्योंकि आपका भी आदत हो जाए। तो आप अभी एग्जाम से पहले डेली रात में आएंगे 10 बजे से, तो डेली इस टाइप का प्रैक्टिस हो जाएगा। चलिए यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर 2 होगा, the lawyer says that his client is innocent. 99 में क्या है, फिल इन द ब्लैंक्स का क्वेश्चन है, कौन सा करेक्ट ईडियम आएगा इसमें। चलिए राइट आंसर यहां पर क्या होने वाला है, once in a blue moon होगा यहां पर करेक्ट आंसर। और आज के मॉक टेस्ट का last question, impossible to satisfy, insatiable यहां पर एकदम करेक्ट आंसर है, ठीक है। चलिए तो इस तरीके से आपका 100 हो गया क्वेश्चन। देखिए अगर आपने इस 100 क्वेश्चन को आपने अटेम्प्ट अगर लिया है, ठीक है, कट ऑफ अभी बताएंगे, तो इसमें क्या आपने देखा होगा कॉमन एरर का क्वेश्चन बहुत सारा था, सेंटेंस इंप्रूवमेंट का था, एक्टिव पैसिव का था, नरेशन का था, वन वर्ड का था, ईडियम्स का था, मिस स्पेल था, हर एक टॉपिक आपका इसमें कवर था, सिर्फ आपका क्लोज टेस्ट और पैसेज नहीं था, ठीक है, उसके अलावा सब चीज था। तो ये 100 क्वेश्चन अपने आप में इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये 100 जो क्वेश्चन मैंने लिया है ये सब आपको उसी पैटर्न पे लिया है जो आपके CHSL में आता है। और पता है क्वेश्चन का लेवल कहाँ से उठाया मैंने, ये सब प्रीवियस ईयर के टीयर 2 का क्वेश्चन था। ये जितना क्वेश्चन आप देख रहे थे सब टीयर 2 का क्वेश्चन था। 2018 में जो टीयर 2 में इंग्लिश आया और 2019 का जो CGL का टीयर 2 हुआ, इससे मैंने क्वेश्चन लिया, इसीलिए क्वेश्चन बहुत रिसेंट था और सारा प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन था, इसीलिए सब क्वेश्चन एकदम अच्छे से मतलब आपको आना चाहिए, ठीक है। तो इसी, इसके लिए जो है आपको यहाँ पर इतना सारा प्रैक्टिस कराया गया। तो कल आपका रीजनिंग का आपका रात में फिर 9 बजे से जो है रीजनिंग का भी 100 क्वेश्चन रहेगा और सभी टॉपिक्स रहेगा। तो अभी हर एक वीडियो को काफ़ी सीरियस लेना है, समझ रहे हैं बात को। और अब आप अपना बताइए कि आ, नंबर कितना, अब आपका कट ऑफ आप देख लीजिए कि इस सेट में मैं आपको बता रहा हूँ कट ऑफ जो है 75 आपका रहना चाहिए, ठीक है। ये कट ऑफ 75 है, तो जिसका भी 75 प्लस में है वो सब बहुत अच्छे है, मतलब अच्छा स्कोर है। जिनका भी 75 से कम है उनका थोड़ा सा बिलो द एवरेज परफॉर्मेंस है। लेकिन जिनका भी स्कोर 60 से नीचे है वो एकदम बिलो द एवरेज परफॉर्मेंस दिए हैं इस टेस्ट में, सिक्सटी, 60 से नीचे वाले का। लेकिन 75 से ऊपर मतलब बेस्ट है। देखिए इस तरीके से आपको एक बार समझा दे रहे हैं, 75 प्लस में जिनका भी है वो उनका गुड है, ठीक है। 75 से नीचे में जिनका भी है उनका जो है मतलब बिलो द एवरेज है, एवरेज मान सकते हैं। लेकिन 60 से जिसका नीचे है उनका बहुत ज़्यादा डेंजर जोन में है। तो चलिए, और देखिए हमारे स्टूडेंट का स्कोर देखिए, यहाँ पर 80 है, 90 है, 85 है, 92 है, 88 है दूती मॉडल का, धीरज का 82 है, स्मार्ट विशु 80 प्लस, रजनीगंधा 90, ठीक है। खुशी जो है वो 66 लाई है, चलो खुशी। दीपिका संगम 95, तो आज की टॉपर दीपिका संगम है। 10 बजे ही टाइम रहने दो सर, ओके रोहित झा। पूजा श्री 70, आ, पूजा श्री 70 है, प्रतिभा 70 है, ठीक है। बाकी यहाँ पर आप लोग और भी अपना कमेंट कर देना, ठीक है। तो PDF डाउनलोड करने से कोई फायदा है नहीं, क्योंकि आंसर मैंने उसमें दिया नहीं है, बट अगर आप प्रैक्टिस के लिए डाउनलोड करना चाहते हैं तो प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ठीक है। ठीक है, कल भी 10 ही बजे से एक टेस्ट होगा आपका, ठीक है, टाइम चेंज नहीं होगा, 10 बजे से ही टेस्ट होगा, ओके। चलिए fine, good night, take care, love you all, bye.